Hello friends, I am Yukta, welcome back to your YouTube channel EconomicsAasaanHai. Guys आज हम पढ़ने वाले हैं Elasticity of demand. गाइस तुम्हें ये तो पता है कि डिमांड क्या होता है, क्योंकि डिमांड के बारे में हम पहले पढ़ चुके हैं। डिमांड क्या है? Demand refers to the quantity of a commodity that a consumer is willing and able to buy at each possible price during a period of time. कि डिमांड क्या है? वो क्वांटिटी जो कंज्यूमर क्या है, विलिंग भी है और एबल भी है। कि विलिंग तो है ही और एबल भी है, उसके पास इतना इनफ सफिशिएंट जो है मनी भी है कि वो उसको परचेज कर सके एट ईच पॉसिबल प्राइस और during a given period of time में। बट अब ये इलास्टिसिटी नाम की क्या वाला है, इलास्टिसिटी के बारे में तो हमें पता नहीं। तो इलास्टिसिटी का मतलब क्या होता है? चेंज। तो हम क्या पढ़ेंगे? Elasticity of demand पढ़ेंगे कि डिमांड में कितना चेंज आया। क्योंकि हमने जब डिमांड पढ़ा था तो हमने उसमें law of demand पढ़ा था कि law of demand क्या कहता है कि प्राइस के इंक्रीज होने पर डिमांड जो है, बेसिकली क्वांटिटी डिमांडेड जो है वो क्या होती है, डिक्रीज होती है। और प्राइस के डिक्रीज होने पर क्वांटिटी डिमांडेड क्या होती है, इंक्रीज होती है। प्राइस और क्वांटिटी डिमांडेड के बीच में क्या होता है, नेगेटिव रिलेशन, इनवर्स रिलेशन होता है। ये हमारा क्या कहता है, law of demand कहता है। फैक्टर अदर देन प्राइस को हम क्या रखते हैं, कांस्टेंट लेकर चलते हैं, सेटरस पैरिबस लेकर चलते हैं। तो प्राइस और क्वांटिटी डिमांडेड में क्या है, नेगेटिव रिलेशन, इनवर्स रिलेशन है कि प्राइस के इंक्रीज होने पर क्वांटिटी डिमांडेड डिक्रीज होगी और प्राइस के डिक्रीज होने पर क्वांटिटी डिमांडेड इंक्रीज होगी। ये हमने पढ़ा था डिमांड डिमांड के चैप्टर में, law of demand के बारे में पढ़ा था। बट अब यहाँ पर हमें एग्जैक्टली अमाउंट का पता नहीं चल रहा कि कितना चेंज आया। यहाँ पर हमें सिर्फ क्या पता चल रही है, डायरेक्शन पता चल रही है कि प्राइस का इंक्रीज होगा तो डिमांड डिक्रीज होगी और प्राइस डिक्रीज होगा तो डिमांड इंक्रीज होगी। बट बेसिकली कितनी डिमांड इंक्रीज या डिक्रीज होगी ये हमें पता नहीं चल रहा। तो Elasticity of demand में हम यही चेंज का पता लगाते हैं, how much, कितना चेंज हुआ, कितना अमाउंट में चेंज हुआ डिमांड में प्राइस के डिक्रीज या इंक्रीज होने से। फॉर एग्जाम्पल मान लो प्राइस जो था हमारा रुपीज़ टेन था, ठीक है, रुपीज़ में मेजर कर रहे हैं हम प्राइस को, रुपीज़ टेन था, वो डिक्रीज होके हो गया मान लो रुपीज़ फाइव, तो एग्जैक्टली हाफ हो गया प्राइस, मतलब फिफ्टी परसेंट जो है वो प्राइस क्या हो गया, डिक्रीज हो गया। फिफ्टी परसेंट क्या हो गया हमारा प्राइस डिक्रीज हो गया। अब ये तो पता है कि प्राइस के डिक्रीज होने पर क्वांटिटी डिमांडेड क्या होगी, इंक्रीज होगी। Because of law of demand क्या होगी, हमारी क्वांटिटी डिमांडेड क्या होगी, इंक्रीज होगी प्राइस के डिक्रीज होने पर। बट कितने परसेंट होगी, कितनी अमाउंट में होगी, ये नहीं पता। तो यही अमाउंट अमाउंट मैग्नीट्यूड निकालने के लिए हम क्या पढ़ रहे हैं आज, Elasticity of demand को पढ़ रहे हैं। तो Elasticity of demand क्या है, Elasticity of demand measure the magnitude of change in quantity demanded, कि क्वांटिटी डिमांडेड में कितना चेंज आया, हाउ मच अमाउंट पता लगाएंगे कि कितना चेंज आया। प्राइस अगर 20% इंक्रीज होता है या प्राइस अगर 30% डिक्रीज होता है तो क्वांटिटी डिमांडेड कितने परसेंट इंक्रीज या डिक्रीज होगी, ये हम पता लगाएंगे Elasticity of demand में। मैग्नीट्यूड को पता लगाएंगे, अमाउंट को पता लगाएंगे कितना चेंज आया क्वांटिटी डिमांडेड में। बेसिकली डिमांड क्या थी हमारी, क्वालिटेटिव थी, क्योंकि इसमें हम डायरेक्शन पता लगा रहे थे कि प्राइस जब इंक्रीज होगा तो डिमांड डिक्रीज होगी, प्राइस जब डिक्रीज होगा तो डिमांड इंक्रीज होगी। बट अब Elasticity of demand की बात करूँ तो ये क्या है, क्वांटिटेटिव है। क्वांटिटी में पता लगाएंगे कि कितना चेंज आया क्वांटिटी डिमांडेड में जब प्राइस क्या हो, इंक्रीज हो या डिक्रीज हो। तो ये था हमारा क्या, Elasticity of demand. अब जो Elasticity of demand है कि हम मेजर कर सके क्वांटिटी में कितना चेंज आया, ये डेवलप करा था प्रोफेसर मार्शल ने। प्रोफेसर मार्शल जो है बहुत बड़े इकोनॉमिस्ट रहे हैं, इन्होंने अपनी बुक में इसको डेवलप करा था प्रिंसिपल ऑफ Economics. बेसिकली एग्जाम में नहीं आता है बट नॉलेज के लिए पता होना चाहिए कि Elasticity of demand जो कंसेप्ट है वो डेवलप करा था प्रोफेसर मार्शल ने अपनी प्रिंसिपल ऑफ Economics बुक्स में। अब Elasticity of demand है क्या? Elasticity of demand refers to the percentage change in demand for a commodity with respect to percentage change in any of the factors affecting demand of that commodity. Demand वाले चैप्टर में हमने पढ़ा था FactorsAffectingDemand, क्या क्या फैक्टर्स है जो डिमांड को अफेक्ट करते हैं। तो पी एक्स हमने पढ़ा था क्या, price of own commodity, commodity का खुद का प्राइस डिमांड पर अफेक्ट डालता है। Price of related good, related good हमारे दो गुड्स होते हैं, substitute good and complementary good. Income, consumer की इनकम में अगर कोई चेंज आता है, taste and preference, expectation of change in price in future, and size and composition of population, season and weather, distribution of income, ये सारे फैक्टर्स क्या थे हमारे डिमांड पर अफेक्ट डाल रहे थे। अब इन फैक्टर्स में अगर मैं देखूं, ये जो तीन फैक्टर हैं इनको तो हम क्वांटिटी में मेजर कर सकते हैं कि प्राइस है ओन कमोडिटी का, प्राइस ऑफ रिलेटेड गुड्स है, substitute and complementary good, and income of the consumer. Basically income में अगर चेंजेस आते हैं तो नेचर ऑफ गुड्स पर डिपेंड करता है कि गुड नॉर्मल है या फिर इन्फीरियर गुड है। एंड अगर मैं बात करूँ taste and preference, expectation change in price in future and size and composition of population, season and weather and distribution of income, ये सारे जो फैक्टर्स हैं अफेक्टिंग डिमांड, ये सारे क्या है, क्वालिटेटिव है, इनको हम क्वांटिटी में मेजर नहीं कर सकते। तो इसलिए जो Elasticity of demand है ना, उसके हमारे क्या है, तीन डायमेंशन है।
तीन डायमेंशन कौन कौन से, जो हमने यहाँ पर बात करी कि price of own commodity, cross elasticity मतलब प्राइस ऑफ रिलेटेड गुड्स हम यहाँ पर लेके चलते हैं, और इनकम ऑफ द कंज्यूमर। सिर्फ इन तीन डायमेंशन को पढ़ेंगे हम Elasticity of demand में। तो हमने पढ़ा क्या कि Elasticity of demand क्या है, change in demand of for X, कि कोई भी एक्स कमोडिटी की डिमांड में चेंज आना, क्यों, with respect to change in factors affecting demand for X. अब ये जो फैक्टर्स अफेक्टिंग डिमांड की हम बात कर रहे हैं तो ये हमारे इतने सारे फैक्टर हैं, बट जो Elasticity of demand क्योंकि क्वांटिटेटिव है इसलिए क्वांटिटेटिव फैक्टर्स की हम बात करेंगे जो हमारे क्या होंगे, price of own commodity, price of related goods, substitute and complementary goods and income of the consumer. तो इन फैक्टर्स में अगर चेंज आता है तो कंज्यूमर की डिमांड में क्या चेंज आएगा, ये कहलाएगी हमारी क्या, Elasticity of demand, कि change in demand for a commodity with respect to change in any of factors affecting demand for that commodity. कि चेंज इन डिमांड को पढ़ रहे हैं विद रिस्पेक्ट टू अगर FactorsAffectingDemand में चेंज आता है। FactorsAffectingDemand क्या, price of own commodity, price of related good and income. तो ये थ्री डायमेंशन हम पढ़ते हैं Elasticity of demand के, three dimension of elasticity of demand. First था हमारा क्या, Price elasticity of demand, कि प्राइस खुद की कमोडिटी का price, own price of the commodity क्या अफेक्ट डालता है कंज्यूमर की डिमांड पर, क्वांटिटी डिमांडेड पर। बेसिकली ये हमारा क्या शो करता है, law of demand को ही शो करता है, क्योंकि यहाँ पर हम मानकर चलते हैं कि फैक्टर अदर देन प्राइस क्या है, कांस्टेंट है, सेट्रस पैरिबस है, कि सिर्फ प्राइस ऑफ ओन कमोडिटी का अफेक्ट पड़ेगा हमारे क्वांटिटी डिमांडेड पर, कि प्राइस के चेंज होने की वजह से क्वांटिटी में चेंज आएगा। Elasticity of demand हम कैसे मेजर करते हैं, percentage change in price, percentage change in quantity demanded, कि क्वांटिटी डिमांडेड में क्या चेंज आया विद रिस्पेक्ट टू प्राइस, कि प्राइस अगर 20% इंक्रीज हुआ तो क्वांटिटी जो है कितनी परसेंट डिक्रीज होगी, वो हम पता लगाएंगे Elasticity of demand में। बेसिकली अगर मैं यहाँ पर बात करूँ, हम यहाँ पर क्या लेकर चलते हैं कि क्वांटिटी में क्या चेंज आया जब प्राइस में चेंज आया। तो अगर मैं बात करूँ क्वांटिटी डिमांडेड क्या होती है, हमारा डिपेंडेंट वेरिएबल होती है, डिपेंडेंट वेरिएबल। एंड प्राइस की अगर हम बात करूँ तो ये हमारा क्या होती है, इंडिपेंडेंट वेरिएबल, इंडिपेंडेंट वेरिएबल। क्यों? क्योंकि हम क्या पढ़ रहे हैं कि क्वांटिटी डिमांडेड में क्या चेंज आया जब प्राइस में चेंज आया। बेसिकली प्राइस में चेंज आता है उसका अफेक्ट क्या पड़ता है, हमारी डिमांड पर पड़ता है। तो क्वांटिटी का जो चेंज है वो डिपेंड कर रहा है किसके, प्राइस के चेंज पर, इसलिए हम बोल सकते हैं कि क्वांटिटी डिमांडेड क्या है, डिपेंडेंट वेरिएबल है।
क्यों? क्योंकि प्राइस अगर डिक्रीज होता है तो क्वांटिटी डिमांडेड इंक्रीज होगी, तो क्वांटिटी डिमांडेड क्या है, प्राइस पर डिपेंडेंट है। बट अगर मैं बात करूं प्राइस जो वो इंडिपेंडेंट वेरिएबल है, क्योंकि क्वांटिटी की वजह से प्राइस में कोई चेंज नहीं आ रहा, प्राइस की वजह से क्वांटिटी में चेंज आ रहा है। तो क्वांटिटी डिमांडेड क्या है, डिपेंडेंट वेरिएबल है, एंड प्राइस क्या है, इंडिपेंडेंट वेरिएबल है। कि हम क्वांटिटी डिमांडेड का चेंज पढ़ रहे हैं with reference to change in price, कि प्राइस की वजह से क्वांटिटी डिमांडेड में हमारे क्या चेंज आया। तो ये था हमारा क्या, price elasticity of demand. Price elasticity of demand को हम डिटेल में पढ़ेंगे नेक्स्ट क्लास में, इसको मेजर करना सीखेंगे through different methods. And then आता है हमारा cross elasticity of demand. Basically हम इसको क्रॉस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर हम बात करते हैं किसकी, रिलेटेड गुड्स की। रिलेटेड गुड्स हम क्यों बोल रहे हैं इन गुड्स को? अगर हम बात करूँ SubstituteGoods, SubstituteGoods वो गुड्स होते हैं जिनको हम one place to another use कर लेते हैं। For example Coke and Pepsi. For example अगर कोक का प्राइस क्या हो जाए, इंक्रीज हो जाए, ठीक है, पेप्सी का प्राइस जो है वो सेम है। फॉर एग्जाम्पल हम मान लेते हैं कि कोक का प्राइस जो है वो क्या है, टेन रुपीज़ है, एंड पेप्सी का प्राइस भी क्या है, टेन रुपीज़ है, ठीक है। अब मान लो कोक का प्राइस जो वो चेंज होके हो जाए प्राइस ट्वेल्व, तो अब क्या होगा, कोक रिलेटिवली क्या है, एक्सपेंसिव है मेरे लिए एज कंपेयर टू पेप्सी, क्योंकि पेप्सी मेरे को टेन रुपीज़ में मिल रही है एंड कोक मेरे को ट्वेल्व रुपीज़ में मिल रही है। तो अब कोक के प्राइस में चेंज आया तो पेप्सी की डिमांड में अफेक्ट पड़ेगा कि पेप्सी की डिमांड क्या हो जाएगी, कोक के प्राइस के इंक्रीज होने पर पेप्सी की डिमांड बढ़ जाएगी। यहाँ पर जो डिमांड है वो क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी प्राइस के इंक्रीज होने पर। तो इसलिए हम इसको क्या बोलते हैं, रिलेटेड गुड बोलते हैं, क्योंकि एक के प्राइस में अगर चेंज आता है तो दूसरे के डिमांड में उसका अफेक्ट पड़ता है, ठीक है। देन अगर मैं बात करूँ Complementary Goods, Complementary Goods वो गुड्स होते हैं जिनको हम टुगेदर यूज करते हैं। For example pen and ink. तो पेन की अगर प्राइस में चेंज आएगा तो इंक की डिमांड पर उसका अफेक्ट पड़ेगा। फॉर एग्जाम्पल अगर पेन की मैं बात करूँ, मान लो पेन का प्राइस जो था वो टेन रुपीज़ था और इंक्रीज होके पेन का प्राइस जो है वो हो गया मान लो ट्वेंटी, ठीक है। तो इंक की डिमांड क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी प्राइस के इंक्रीज होने पर। क्यों हो जाएगी इनकी डिमांड कम, क्यों? क्योंकि पेन के प्राइस पेन के प्राइस के इंक्रीज होने पर क्या होगा, पेन की लोग डिमांड कम करना शुरू कर देंगे। अब पेन ही नहीं खरीद रहे हैं तो इंक की डिमांड करके क्या करेंगे, तो क्या होगा, पेन के प्राइस के इंक्रीज होने पर इंक की डिमांड डिक्रीज हो जाएगी। तो रिलेटिवली क्या पड़ रहा है, अफेक्ट पड़ रहा है कि जब एक गुड के प्राइस में चेंज आता है तो दूसरे की डिमांड में उसका अफेक्ट पड़ता है, इसलिए हम इनको क्या बोलते हैं, रिलेटेड गुड्स बोलते हैं। रिलेटेड गुड्स क्या हो गया हमारे, substitute goods and complementary goods. तो उस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड को हम कैसे मेजर करते हैं, elasticity of demand Change in demand, basically हम यहाँ पर डिमांड की बात कर रहे हैं क्योंकि फैक्टर अदर देन प्राइस की वजह से क्या होता है, पूरी डिमांड चेंज हो जाती है। बट सिर्फ प्राइस की अगर बात करते हैं तो क्वांटिटी डिमांडेड में चेंज आता है। तो Elasticity of demand क्या होगी, percentage change in demand upon में परसेंटेज चेंज इन प्राइस। किसका प्राइस? रिलेटेड गुड्स का प्राइस। रिलेटेड गुड्स कौन से? SubstituteGoods and ComplementaryGoods. Then आता है हमारा Income elasticity of demand कि कंज्यूमर के इनकम में चेंज आ जाए। तो Elasticity of demand को कैसे मेजर करेंगे कि कंज्यूमर की इन डिमांड में चेंज आ रहा है with reference to change in income, की कंज्यूमर की इनकम चेंज हो रही है तो कंज्यूमर के डिमांड में उसका अफेक्ट पड़ रहा है। तो यहाँ पर जो हम अफेक्ट देख रहे हैं वो क्या देख रहे हैं कि चेंज इन डिमांड, कि डिमांड में चेंज आया with respect to change in FactorsAffectingDemand, कि FactorsAffectingDemand में जब चेंज आएगा तो क्वांटिटी डिमांडेड या डिमांड में क्या आएगा, चेंज आएगा, कंज्यूमर के डिमांड चेंज हो जाएगी। तो ये था क्या Elasticity of demand की डिमांड में कितना चेंज आया, मैग्नीट्यूड को मेजर कर पाते हैं, हाउ मच कितना चेंज आया वो हम पता लगा पाते हैं। तो नेक्स्ट क्लास में जो है हम पढ़ेंगे Price elasticity of demand को मेजर करना सीखेंगे by different method, percentage method हो गया, ज्योमेट्रिक मेथड हो गया या टोटल एक्सपेंडिचर मेथड हो गया। तो डिफरेंट डिफरेंट मेथड्स हम जो है Price elasticity of demand को मेजर करना सीखेंगे। बट अगर मैं बात करूँ Cross elasticity of demand या Income elasticity of demand, ये तुम्हारे हायर क्लासेस में आते हैं। तो हम ये किसको पढ़ेंगे, Price elasticity of demand को पढ़ेंगे नेक्स्ट क्लास में। सो गाइज ये था क्या Elasticity of demand के बारे में। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.